एक आगम कहानी से शुरू करते हैं दशार्न देश के राजा दशार्न भद्र को ऐसा विचार मन में आया कि मैं भगवान महावीर का भक्त हूँ मैं भगवान को वंदना करने के लिए इस प्रकार की अद्बुत, रिद्धी और सिद्धी और वैभव के साथ जाऊं कि आस्त किसी ने उस प्रकार के ठाट के साथ वंदना भक्ती न की हो इसलिए दशार्न भद्र राजा बहु मुल्य स्रेष्ट वस्त्र आबुष्णों से पूर्न तया अलंकृत होकर एक सू सज्जित हाती पर बैठा उसके पीछे चतुरंगिनी सेना, मंत्री, सामंत, आधी, राच, परिवार और नगर के स्रेष्टी, व्यापारी आधी चल रहे थे उसके आगे आगे गंधर्व, गान कर रहे थे विलासी निया निर्थ्य कर रही थी अपना ये सब ठाट देख कर दशार्न भद्र राजा एहंकार बरे हर्ष से आनन्दित हो रहा था दशार्न भद्र राजा की सवारी जियों ही बगवान महावीर के समवसरन के निकट पहुंची त्यों ही इंद्र ने अवदी ज्यान से देख कर सोचा दशार्न भद्र राजा को एहंकार आ गया है इसे ये नहीं पता है कि देव मनुश्यों की अपेक्षा भौतिक रिद्धी और वैभव में बड़े छड़े होते हैं इसका वैभव मद उतारना चाहिए जिससे ये प्रतिबुद्ध हो सके ये सोचकर इंद्र वैक्रिय सकती से अपने एरावत हाती पर बैट कर देवों, देवांगनाओ, नित्य, गीत, वाध्यों के साथ कई गुन अधिक वैभव के साथ बगवान के समिप आकर प्रदक्षि इना पूर्वक वंदना करने लगा, इंद्र का अपार वैभव देख कर दशार्न भद्र का गर्व चूर चूर हो गया, उसने सोचा बौतिक वैभव में मैं इंद्र से बहुत पीचे हूँ, इंद्र ने पूर्व भव में शुद्ध धर्म का आराधन किया है, उसी के फल स् इसे ऐसी महान अलोकिक रिद्धी प्राप्त हुई है, मैं भी यदि शादू बनकर उत्कृष्ट धर्मा चरन करूँ, तो आध्यात्मिक वैभव में इंद्र मेरी बराबरी नहीं कर सकेगा, ऐसा करने पर ही मेरी विजई हो सकेगी, इस प्रकार सम्वेग भावना से प्रति बुद्ध होकर, राजा दशार्न भद्र ने भगवान महावीर से प्रातना की कि भगवन मैं इस भव भ्रमन से गबरा गया हूँ, इसलिए मुझे आप प्रवज्या यानि दिक्षा देने की कृपा करे, भगवान ने राजा दशार्न भद्र को दिक्षा दी, देवराज श आपने ऐसी भौतिक सम्रदी का त्याग किया है, पहले आपने अभिमान गरस्त होकर द्रव्य वंदन किया था, अब सादुत्वस विकार करके आपने वस्तुतह प्रभु को भाव वंदन किया है, इसलिए आप महान है, अब मैं आपकी चरन की धूल की भी तुलना नहीं कर स इस प्रकार दशार्न बद्र मुने की प्रसंसा करके इंद्र अपने स्तान को लौट कया, तो एक पल में भौतिक वैभव के प्रदर्शन की भावना और दूसरे ही पल में संसार से विरक्ती, तो आज का प्रशन है कि बगवान महाविर को मनह पर्यव ज्यान कब प्राप्त ह दूआ कमेंट में बताएं, वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेर, सब्सक्राइब करें